बुद्ध के अनुयाईयों के लिए स्वस्थ रहना मन और शरीर के संतुलन में प्राप्थ होता है। उनके धार्मिक दर्शन और जीवन का तत्व, स्वास्थ्य, शान्ती और स्थूल रूप में सुखमय जीवन को प्रकट करते हैं। यहां कुछ बुद्ध के संदेश हैं, जो स्वस्थ रहने के लिए महत्व पूर्ण है। अहिंसा बुद्ध ने अहिंसा को महत्व दिया था। व्यक्ति को दूसरे व्यक्तियों या प्राणियों को नुकसान न पहुँचाने की प्रेरणा दी। अहिंसा व्यक्ति के व्यवहार और व्यक्तित्व को शान्ति और सम्रिध्य देती है। सात्विक आहार बुध्ध ने सात्विक आहार का महत्व समझाया था। सात्विक आहार जैसे फल, सबजियां, अनाज और ताजे पदार्थों का सेवन, शरीर और मन दोनों को शुद्ध और स्वस्थ रखता है योग और ध्यान योग और ध्यान से व्यक्ति अपने मन को शांत और स्थिर्ता प्रदान कर सकता है बुद्ध ने ध्यान की साधना को महत्व दिया था जिससे मन की स्थिर्ता और चित्त की शुद्ध होती है व्यायाम शारिरिक सक्रियता भी स्वस्थ जीवन के लिए महत्वपूर्ण है बुध्ध ने भी यह बताया था कि नियमित व्यायाम और योग शरीर को सुद्रण बनाता है समवेदन शीलता बुध्ध के अनुसार दूसरों की समवेदन शीलता और दया एक महत्वपूर्ण गुण है दूसरों की मदद करना और उनकी समस्याओं को समझना व्यक्ति को एक स्वस्थ और सामाजिक रूप से भी सम्रिध बनाता है मन की शुद्ध बुध्ध ने बताया कि मन की शुद्ध का होना स्वस्थ जीवन के लिए आवश्यक है मन की शुद्ध के माध्यम से व्यक्ति मन के व्यक्तित्व को विकसित कर सकता है और स्वस्थ जीवन जी सकते हैं इन सभी तत्वों को अपनाना और अमल में लाना व्यक्ति को एक स्वस्थ और सुखी जीवन जीने में मदद करता है जो बुद्ध के दर्शन का मूल सिध्धान्त है